SUBSCRIBE कीजिए YouTube channel mysirg.com को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को ताकि कोई वीडियो आपसे मिस ना हो।
हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका mysirg.com के इस चैनल पे और मैं हूं आपका दोस्त Saurabh Shukla. दोस्तों, हम लोग Programming Contest Season-1 के क्वेश्चंस देख रहे हैं और आज हम देखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 11। पर क्वेश्चन नंबर 11 के पहले मुझे आपको बताना है क्वेश्चन नंबर 10 के विनर्स के नाम। यहाँ पे कुल मिला के 23 लोगों की लिस्ट मैंने बनाई है जिन लोगों के प्रोग्राम्स मुझे काफ़ी अच्छे लगे। और प्रोग्राम्स के अच्छे या बुरे होने का मतलब ये नहीं है कि आपका नाम अगर इस लिस्ट में नहीं है तो आपका प्रोग्राम सही नहीं था। देखिए, सही और गलत के ऊपर हम लोग निकल आए, यानी अब हम लोग सही और गलत की सिर्फ बात नहीं कर रहे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं कि हमारा प्रोग्राम कितना रोबस्ट है, कितना कॉम्पैक्ट है, हमारा लॉजिक कितना इनोवेटिव स्टाइल में लिखा गया है, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी और टाइम कॉम्प्लेक्सिटी उसकी कैसी है, ये सारी बातें हम लोग जज कर रहे हैं। और साथ में ये भी देख रहे हैं कि आपने कितनी जल्दी अपने कोड को सबमिट किया है यहाँ पर। तो दोस्तों, इसी आधार पे मैंने चुने हैं कुछ 10 नाम। ये 10 नाम 23 के लिस्ट में ऊपर हैं, यानी टोटल तो 23 नाम मैंने सेलेक्ट करे हुए हैं, लेकिन उसमें से जो टॉप 10 है उनके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। टॉप 10 में से भी जो शुरुआत के 7 लोग हैं उनके मार्क्स बराबर हैं और बाकी के 3 और 3 के बाद भी कुछ 7-8 लोग और हैं जिन लोगों के मार्क्स लगभग बराबर हैं। तो मैं बताता हूँ आपको, स्लाइट डिफरेंस के कारण लोग थोड़ा सा ऊपर नीचे हो जाते हैं। टॉप 10 नाम कौन से, सुनिए ध्यान से।
सबसे पहला नाम है Monu Vishwakarma Bhopal से।
दूसरा नाम है Saurabh Patidar Bhopal से, तीसरा नाम है K. Karthik Hyderabad से, चौथा नाम है Abhinav Chouhan Muzaffarnagar से, पांचवा नाम है Aryan Raj Purnea Bihar से, छठवां नाम है Rahul Yadav Delhi से, सातवां नाम है Surya Sasaram Bihar से, आठवां नाम है Abhinav Verma Allahabad से, नवा नाम है Nitin Garg Bhatinda से, 10वां नाम है Sumit Girwal Indore से। आप सभी लोगों को बहुत बहुत बधाई। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि ये 7 और लोग हैं जिनके मार्क्स लगभग इन्हीं के बराबर हैं, तो बहुत स्लाइट डिफरेंस के कारण वो थोड़े से पीछे हैं, अदरवाइज इन्हीं के जैसा उन्होंने भी परफॉर्म किया हुआ है। तो आप चिंता मत करिए, वो 7 लोग भी, मैं उनके नाम तो डिस्क्लोज नहीं कर रहा हूँ, लेकिन वो लोग कॉन्टेस्ट में अभी भी शामिल हैं, यानी कि ओवरऑल कॉन्टेस्ट के विनर होने के लिए वो भी शामिल है। मेरी कोशिश रहेगी कि कॉन्टेस्ट में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मैं प्राइजेस दूँ, लेकिन आपको टॉप 3 में आने के लिए और मेहनत करनी होगी। अभी 2 क्वेश्चंस बाकी हैं। आज मैं आपको बताने वाला हूं क्वेश्चन नंबर 11। जो आखिरी के 2 क्वेश्चंस हैं इनका वेटेज थोड़ा सा ज़्यादा है, ठीक है, और ख़ास तौर पे जो 12वां क्वेश्चन रहेगा उसका वेटेज सबसे ज़्यादा रहेगा। तो आप लोगों को पूरी कोशिश करनी है इन 2 क्वेश्चन में आप बेहतरीन कोडिंग करें। तो चलिए मैं आज का क्वेश्चन अब आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले ये कह देता हूं कि 36 घंटे आपको मिलेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए अभी से, तो आप जितनी जल्दी हो सकता है इस कोड को बनाकर सबमिट करेंगे। दूसरी बात, C, C++, JAVA या Python में आप इसका कोड लिख सकते हैं और किसी लैंग्वेज को आपको यूज़ नहीं करना है। कोड आपको सिर्फ इस वीडियो के कॉमेंट सेक्शन में ही सबमिट करना है। यदि सबमिट करने के बाद आपको कमेंट में लिस्ट में वो नहीं दिखाई देता है तो इसका मतलब वो स्पैम में चला गया है, पर आप उसकी चिंता मत करिए, मैं स्पैम के सारे मैसेजेस रीड करता हूं, तो आप बेफिक्र रहिए, उस क्वेश्चन को, उस आंसर को मैं चेक करूंगा।
इसके अलावा आप लोगों में से कई लोग email आईडी लिखना भूल जाते हैं। तीन चीज़ें ध्यान रखिए कोड के साथ साथ आपको अपना नाम, शहर का नाम और email आईडी, ये तीन बातें ज़रूर से लिखनी है। इसके अलावा मैं जो इस क्वेश्चन का आंसर सबमिट करूंगा, क्योंकि आज 20 तारीख है, 20 सितंबर 2018, इसका आंसर यानी विनर्स के नाम और अगला क्वेश्चन मैं पब्लिश करूंगा परसों यानी कि 22 सितंबर 22 सितंबर 2018 को। चलिए तो आज का क्वेश्चन देखते हैं। आपकी स्क्रीन पे अभी आपको दिखाई दे रहा है एक शेप। ये शेप आपको इस बार प्रिंट करना है। स्टार पैटर्न का सिंपल सा शेप है, लेकिन इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि आपको जनरलाइज करना है इसको, यानी आप यूजर से एक नंबर इनपुट करवाएंगे, ये नंबर होगा नंबर ऑफ लाइंस। जैसे कि इस डायग्राम में दिख रहा है आपको 9 लाइंस आपको दिखाई दे रही हैं, यानी 9 लाइंस का ये पूरा शेप बना हुआ है। आपको ध्यान रखना है अगर यूजर ने 9 एंटर किया है तो बिल्कुल इस तरीके से प्रिंट होने वाला है, लेकिन यूजर कोई भी नंबर इनपुट कर सकता है। अब आपको दूसरी शर्त इसको निभाना है कि नंबर जो यूजर एंटर करेगा वो ऑड नंबर होना चाहिए। अगर यूजर इवन नंबर एंटर करता है तो हम शेप नहीं प्रिंट करेंगे, सिर्फ ऑड नंबर्स के लिए ही हम शेप प्रिंट करेंगे। तो आपको अपने प्रोग्राम को रोबस्ट बनाना है, तो ये भी ध्यान रखना है कि यूज़र जो नंबर इनपुट कर रहा है वो अगर वैलिड होगा तभी शेप प्रिंट होना चाहिए। अगर यूज़र ने नंबर वैलिड नहीं प्रिंट किया है तो आप प्रॉपर मैसेज देकर इस बात को बताएं कि वो नंबर वैलिड नहीं है। तो आपको ये काम करना है जितनी जल्दी हो सकता है। मैं आपको फिर हिदायत देता हूं कि आप कोशिश करिए, कई लॉजिक से ये बन सकता है। आपका लॉजिक बेहतरीन हो, आपका कोड छोटे से छोटा हो, आपका कोड टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी के लिहाज से बेटर हो, रोबस्ट होना चाहिए और फास्टेस्ट सबमिशन आपका होना चाहिए। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये क्वेश्चन भी बाकी क्वेश्चंस की तरह पसंद आएगा और आप पूरी मेहनत करेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहे हैं तो आप इसको लाइक करिए, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है शेयर करिए, ताकि और भी लोगों को पता चले कि इस तरह का कॉन्टेस्ट चल रहा है और आप इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, और उन लोगों को भी एक मोटिवेशन मिले कि वो इस तरह के कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करें। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जल्दी से कर लीजिए और कम से कम अपने कुछ दोस्तों को भी इस चैनल पर लाइए, उनको भी बोलिए कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो ऑल the best इस क्वेश्चन के लिए और मिलते हैं परसों इस क्वेश्चन के विनर्स की लिस्ट के साथ। Thank you, good bye.